हेलो सब्सक्राइब नियूस में अप लोग का स्वागत है और आज की रेक नियूस शुरू करते है स्रीधे अलिगड से जिया आज कल और परसो तीन दिन की टेक नियूस यहां से मिलेगी और मंडे से फिर नॉर्मली आपको मुंबई से मिलना शुरू हो जाएगी यहां पर द इसलिए दोस्तों कि आप पे इतना प्यार दिया टेकनूस पर वह तो बनता ही है कि मैं कहां पर भी रहूं टेकनूस तो आपको उबलेगी कि यहां को कल में आप से पूछा था कि बाई Redmi के कितने phones आज लॉंच हो सकते हैं मैंने बहुत सारे options दिया था उसमें से 72% लोग बोलते हैं कि भाई तीन phones लॉंच होने वाले 57,000 लोगों ने वोट डाला था लेकिन आप गलत थे हैं सिर्फ दो ही फोन लॉंच हुए थे आज और इनी से रिगार्डिंग आज एक और पोल रखता हूँ बहुत इंट्रेस्टिंग होगा आपने दो सब देख लिए आपको दो सब पताईए और उसी खतरनाक वायरस से जसने सबके नाख में दम करके रखाए और बहुत परेशान हो गया एक्चुली मैं दोस्तो और इंडिया में भी दोस्तो ये घुश चुका है और अब इंडिया ने दोस्तो वैसे तो बहुत सारे स्टेप्स लिया है लेकिन एक और दूसरी चीज एक्जैक्ली ऐसा फील होता है लेकिन एनिमेस दोस्तों आप इसको बंद कर सकते कॉल करते जब ऐसा आवाज आ रहा है तो आप क्या करो अपने डाइलर कोलो कोई भी बटन दबाओ नंबर दबाओ और वो बंद हो जाएगा सुनने के लिए धन्यवाद तो यहाँ दोस्तों सैमसंग की तरफ से खावर आ रही है और इंडिया में दोस्तों सैमसंग ने अपने एक नई सीरीज वाले टीवी को लांच कर दिया है जिहां और यह आपको 32 इंच और 42 इंच के साइस में मिलते हैं जो प्राइस से दोस्तों वह 12,990 से शुरू होती है सैमसंग का टीवी 32 इंच का 13,000 रुपे में मिलता है और 42 इंच का प्राइस उन्होंने बता रही है यहां तक की ना रैम, स्टोरेज वगरा की कोई डीटल नहीं दिया है बस उन्होंने बोला है यह फन बिलीवेबल सीरीज है कुछ ऐसा नाम दिया है इसका मतलब स्मार्ट आप उसमें कंप्यूटर वारे काम कर सकते हैं, मतलब PDF, डॉक्यमेंट्स अगर यह सिप चीज करना है तो आप उसमें कर सकते हैं, अपने laptop के स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं और उसके अलावा आपको Netflix, Amazon वगरा के सारे contents मिलते हैं, तो यह millennials को focus करके उन्होंने यह TV लाया, affordable range क के अंदर, जो शायद मेरे पास भी कुछ टाइम में आ जाएगा, वैसे दोस्तों क्या खैल है, Samsung इन TV की बारे में आप मुझे comment करके बता सकते हैं, तो यहाँ में दोस्तों, Microsoft की दरव से, finally, दोस्तों, official हो चुका है, और जैसे कि आपको बता है, Microsoft का जो Project X Cloud, यह जो उनकी online game streaming service है, जिसे कि Google का Stadia है, तो Microsoft का भी है, और अब दोस्तों, officially confirmed हो गया, कि Microsoft Jio के साथ में partnership कर रहा है, इंडिया के अंदर, और वो हम सभी लोगों के लिए, online game streaming service ले के आएगा, इससे यह hint आता है, कि obviously Jio का 5G आएगा, और उसी के तुरू आपको यह service Microsoft प्रोवाइट करेगा, क्योंकि obviously 5G ही ऐसा होगा, जिससे आपको बहुत low latency मिलेगी, और आप अच्छे कासे online games किल सकते हैं, बिना कोई lag और frame drops के, वैसे यहाँ पर यह उन्होंने का है, कि इसका preview वो लोग शुरू करेगे, जो इस साल की end से होगा, और अगले साल से शायद आपको यह stable वोग प्रो phones उन्होंने launch किये, Redmi Note 9 Pro जिसकी हमने unboxing कर दिया है, अगर आप पे नहीं देखा है, आप ज़रूर से जा कि देखना, यहाँ पर card देता हूँ, description comment में link देता हूँ, और Redmi Note 9 Pro Max आ चुका है, दोनों में वैसे कुछ खास परक नहीं है, same processor मिलता है, battery भी same मिलती है, rear camera भी same है, setup same ह वहाँ पर Max में आपको 64MP मिलता है, Note 9 Pro के दर आपको मिलता है, 48MP, Selfie Note 9 Pro में आपको 16MP, Note 9 Pro Max में आपको 32MP किये, और उसके लबाद Note 9 Pro Max में 33W का fast charger box में मिलता है, और वहाँ पर आपको 8W का मिलता है, बस ऐसे कुछ changes से बाके तो सब कुछ आपको same मिलता है, price की बात करें, त 16,000 का 6128, मतलब Realme 6 से थोड़ा आपको expensive मिलता है, 6128 वाला, और Redmi Note 9 Pro जो Max से वो start होता है, 15,000 से दोस्तो, 664 में, फिर उसके उपर आपको 6128, 8128 वगरा मिलते हैं, लेकिन इनके बारे में क्या खेले हैं, वो तो मैंने poll दिया था, आप कुछे वहाँ पर बता देना, बह अबी तक हम 5G यूस नहीं कर रहें, और Vivo वाले भाई बोलते हैं कि हम 6G पर काम शुरू कर दिया, उन्होंने कहा है कि हमने पूरा इसका R&D बिठा दिया है, और बस अभी इस पर काम चली रहा है, कैसे इसको obstacles को tackle करना है, और कैसे ये करना है, मतलब, in other words, खुन खुला रह मतलब, imagine दोस्तो, 2025-2026 में आ जाएगा 6G, इंडिया में अभी तक हम 5G के लिए तरप रहे हैं, सोच लो, तो 6G तो 5G से और ज्यादा फास्ट होगा, और 4G से 5G और ज्यादा फास्ट है, कहां से कहां जा रहे हैं, और हम कहां से कहां हैं, तो यहां पर रियल्मी की तरफ से जो वो प्रोसेसर मिल रहा है, अभी यह तो वही सेम प्रोसेसर है, हमें जो रियल्मी C3 में मिल रहा था, लेकिन यहां पर आपको 4GB की रैम दिख रहे हैं, और उसके अलब आपको N.10 वगरा यहां पर दिखाई दे रहा है, तो एनिवेस दोस्तो, रियल्मी 6i जो होगा, व अब काफि सारे रियल्मी की फोन सारे, रियल्मी की एक नई सीरीस होगी, तो शायद ओफलाइन में जाएगी, रियल्मी 6i आ रहा है, और अविसली रियल्मी U2 आपको मिल सकता है, जहां तक मुझे ऐसा लगता है, लेकिन एक चीज़ दोस्तो मैं आपको बता रहे हैं, तो जितना आप रियल्मी 6i सीरीस को बुरा समझ रहते हैं, वो इतने बुरा नहीं है, क्योंकि अब Redmi Note 9 Pro सीरीस आ चुकी है, अब आप खुद मैच करके देख सकते हैं, तो यहां में लावा की तरफ से वैसे इंडिया में बहुत कमाल की ख़बर आ रही है, और लावा ने दोस् में अब यह pre-install आपको मिलेगा, और यह दोस्तों अच्छी बात यह कि यह without internet भी काम कर सकता है, तो आप लोग अगर feature phone लावा का इस्तेमाल करते हैं, तो आप directly एक phone से दूसरे phone के अंदर आराम से payment कर सकते हैं, without any internet connection, याद रखना है दोस्तों आप सोच रहे हैं, feature phone कौन इसकी, useless है, इंडिया में अभी भी 500 million से जादा लोग feature phone का इस्तेमाल करते हैं, तो उन लोगों को यहाँ पर यह बहुत ही जादा help करेगा, I think तोता भी अगरी करता है, तो आपको मता है कि दोस्तों, world का सबसे destructive virus कौन सा था, जो आपको obviously computers वगरा में देखने को मिलता है, व बात की देखने करता है, आपको आज की देखना है, अगर आपको पसेना तो जबरूस इस वीडियो को लाइक करिए, नीचे वाला वीडियो देख लेना, बहुत ही help करेगा आपको, और अगर subscribe नहीं किये तो वो भी कर लेना, मिलते हैं आप सब लिए में एक ने वीडियो के